दोस्तों, वेस्टीज में जब नए लोग जोईन करते हैं, तो उन्हें सुरू सुरू में बिजनस प्लान को समझना आसान नहीं होता, या बहुत से पुराने लोगों को भी पूरा डिटेल प्लान समझ नहीं आता। ऐसे में मैंने एक ऐसा बिजनस प्लान त्यार किया है, जो सिर्फ चार लाइन में खतम हो जाता है। जिसे ना सिर्फ समझना आसान है, बलके दूसरों को समझाना भी आसान है। अगर ये इतना ही अच्छा प्लान है तो क्यों अब बिना देरी किये फटा-फट विजनस प्लान को समझ लेते हैं। तो चलिए सुरू करते हैं। माल दीजिए ये पहला महिना है जब आपने वेस्टी जोइन किया और 6 लोगों को अलग-अलग लाइन में जोइन किया। तो इस प्रकार आपकी टीम में आपको लेकर 7 लोग हो जाएंगे। अब अगर सभी 7 लोग 100-100 पीवी का समान खरीते हैं। तो चली चेक करेंगे कि पहले महिने के लास्ट में आपको और आपकी टीम को कितनी इंकम आएगी। दोस्तों पहले आपकी टीम से स्टार्ट करेंगे। आपकी हर लाइन में एक-एक आदमी जोइन हैं और हर आदमी 100-100 पीवी का समान खरीता है। तो हर टीम मेंबर का टोटल पीवी होगा 100 और पर्फॉर्मेंस बोनस के चार्ट के हिसाब से वो सभी 5% लेवल पर होंगे। यानि उन सभी को 90 रुपे इंकम आएगी। अब चलते हैं आप पर। आपकी खुद की पर्चेजिंग है 100 पीवी। और आपकी टीम का टोटल पीवी है 600 पीवी। यानि आपका टोटल पीवी हुआ 700 पीवी। अब चार्ट के हिसाब से आप 8% लेवल पर पहुँच जाएगे। और आपको 468 रुपे की इंकम आएगी। अब चलते हैं सेकंड मन पर। दूसरे महिने सभी नए 6 लोगों ने भी अपनी अपनी टीम में 6-6 लोगों को जोईन कराया। तो इस प्रकार नए 36 लोगों ने जोईन किया। पुराने 7 और नए 36 लोग मिलकर हो गये 43 लोग। अब अगर इस महिने भी ये सभी 43 लोग 100 पीवी का समान खरीटते हैं तो टोटल 4300 पीवी की खरीदारी हो जाएगी। इसमें पिछले महिने का 700 पीवी जोड़ दे तो टोटल 5000 पीवी हो जाता है। यानि आप 12% लेबल पर पहुंच जाएंगे और आपको इस महिने 3312 रुपे इंकम आएगी। आपके फॉस डेप्ट के सभी 6 लोग 8% लेबल पर होंगे और उन सभी को 468 रुपे इंकम आएगी। अब चलते हैं तीसरे महिने। तीसरे महिने भी अगर सभी नए 36 लोग अपनी टीम में 66 लोगों को जोइन करते हैं तो 216 नए लोगों की जोइनिंग होगी। इस प्रकार पुराने 43 लोग और नए 216 लोग मिलकर 269 लोग हो जाएंगे। और अगर सभी 269 लोग 100,000 पीवी का समान खरीते हैं तो टोटल 25,900 पीवी की खरीदारी हो जाएगी। यानि अब आप प्रांज डारेक्टर बन जाएंगे और इस महिने आपकी इंकम आएगी 50,376 रुपे। आपकी फॉर्स डेप्ट के सभी 6 लोग 12% लेवल पर होंगे और उनकी इंकम आएगी 3,312 रुपे। और सेकंड डेप्ट के सभी 36 लोग 8% पर होंगे और उनकी इंकम आएगी 4,68 रुपे। सेकंड डेप्ट के सभी 216 लोग 5% लेवल पर होंगे और उनकी इंकम आएगी 90 रुपे। अब चलते हैं फोर्थ मन्त। अब अगर 4 महिने भी सभी 216 नए लोग भी अपनी अपनी टीम में 6 लोगों को जोईन करते हैं तो इस प्रकार 1296 नए लोग जोईन करेंगे। यानि पुराने 269 और नए 1296 लोग मिलकर 1555 लोग हो जाएंगे। अब अगर ये सभी 1555 लोग 100 पीवी की खरीदारी करते हैं तो टोटल 1,555,500 पीवी की खरीदारी होगी। और आप क्राउन डारेक्टर बन जाएंगे। आपकी इंकम होगी करीद 4.5 लाख रुपे। आपके 4-step पर सभी 6 लोग ब्रॉंज डारेक्टर बन जाएंगे और उन सभी की इंकम 50,376 होगी। उनके नीचे सभी 36 लोग 12% पर होगे और उनकी इंकम 3,312 रुपे होगी। उनके नीचे सभी 216 लोगों की इंकम होगी 468 रुपे और उनके नीचे सभी 1296 लोग 90 रुपे की इंकम पर होंगे। तो दोस्तों, इसी प्रकार आपकी और आपके टीम की इंकम हर महिने बढ़ती जाएगी। आप इस प्रकार से भी बिजनेस प्लान को आसानी से समझ सकते हैं और काम कर सकते हैं। उमीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को लाइक करें और अपनी टीम में भी सेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें। थैंक यू एंड विश्यू वैल।